Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो फ्रेंड्स, जो Bihar daroga का आपका एग्ज़ाम हुआ था जो कि सोलह सात दो हज़ार तेईस को सब डिविजनल फायर ऑफिसर का, तो उसका जो क्वेश्चन था यहाँ आपको Gyan Bindu G S academy से जो डेली टेस्ट सीरीज आप लोग लगाते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन के माध्यम से, तो उन्हीं के द्वारा जो क्वेश्चन का आपको सीरीज़ दिया गया था, तो उसी में एक टेस्ट ये भी इंक्लूड कर दिया गया था ताकि आप लोगों को जो है टेस्ट नंबर नाइन दे दिया गया था ताकि आप लोगों को प्रीवियस ईयर भी यहाँ से क्लियर हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये नाइन नंबर सेट है आपका, उसके अकॉर्डिंग वैसे तो ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बन गया क्योंकि एग्जाम ऑलरेडी हो गया। तो चलिए हम इसी प्रश्न को देखते हैं आज, और इसमें जो आंसर है आपका वो हम कोशिश करेंगे कि अट्ठानवे परसेंट आपको सही देने का। कुछ क्वेश्चन का आंसर में डाउट भी है क्योंकि सर कुछ और दे रहे हैं, गूगल करने पर कुछ और आंसर आ रहा है, बहुत सारे यूट्यूबर अलग अलग आंसर बता रहे हैं, तो वो तो बाद में पता चलेगा जब जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा। लेकिन फिलहाल जो होगा हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों का डाउट भी यहाँ पे क्लियर कर दें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है आपका कि कीव की राजधानी, कीव राजधानी है, तो कीव किसकी राजधानी है? यूक्रेन की राजधानी है कीव, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अच्छा दोस्तों, इसमें डिस्कशन देने का कोई नीड नहीं है, बाकी जो डाउट होगा उसमें हम डिस्कशन आप लोगों को दे देंगे। ठीक है, ये हो गया। अगला प्रश्न आता है आपका कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान जगदीशपुर में इसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी और उस क्रांति के जो नेतृत्वकर्ता थे वो थे कुंवर सिंह। कौन थे? कुंवर सिंह थे जगदीशपुर से। आगे है तीन नंबर प्रश्न की स्पष्ट आकाश नीला दिखाई देता है क्यों? क्योंकि स्पष्ट आकाश नीला इसलिए दिखाई देता है क्योंकि बैगनी और नीला प्रकाश अन्य सभी रंगों के प्रकाश की तुलना में वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्णित होते हैं। कौन कौन? बैगनी और नीला प्रकाश, इसीलिए आंसर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इस प्रश्न में काफी लोगों का डाउट है, बहुत सारे लोग इसका आंसर संकटग्रस्त जाति दे रहे हैं, सुमेध दे रहे हैं। सर के द्वारा जो आंसर दिया गया वो सुमेध जातियां दिया गया है, बहुत सारे विलुप्त भी बता रहे हैं, बट मैं आप लोगों को यहाँ पर डाउट क्लियर करूंगी और डाउट क्लियर करने के अकॉर्डिंग आपको आंसर बताऊंगी, फिर बाकी जो आंसर होगा देखा जाएगा। हिमालयी भालू और विशाल पांडा किन जातियों का उदाहरण है? अगर मेरे अकॉर्डिंग आप आंसर अगर देखेंगे तो इसमें आंसर हो जाएगा दुर्लभ जातियां। रीजन ये बता रहे हैं आपको कि जो संकटग्रस्त जातियां होती है वो संकटग्रस्त जातियां वो जातियां होते हैं जो जिनके संरक्षण के उपाय नहीं किए गए हैं। संकटग्रस्त में कौन आते हैं? जिनके संरक्षित संरक्षण करने का उपाय नहीं किया गया है और वो निकट यानी कि आने वाले भविष्य में समाप्त हो जाएंगे। ठीक है, इसके लिए आप एग्जाम्पल ले सकते हैं गेंडा का।
गोडामन का, गो गो डावन का, ये सब का आप एग्जाम्पल ले सकते हैं संकटग्रस्त जातियां में। मेरे आंसर आपका, मेरे अकॉर्डिंग आंसर दुर्लभ जातियां इसलिए हो रहा है क्योंकि आप गूगल भी करेंगे ना सेम क्वेश्चन डाल के तो आंसर आपको दुर्लभ जातियां ही देगा, और वो इसलिए कि दुर्लभ जाति में वो जाति होते हैं जिनकी संख्या विश्व में बहुत कम है। क्या है? जिनकी संख्या विश्व में बहुत कम है और ये जातियां सीमित क्षेत्रों में ही पाई जाती है। जैसे आपका हिमालयी भालू हो गया और ये पांडा, दोनों आपका एग्जाम्पल में दिया हुआ है। मैंने इसको बहुत सारा जगह पे पढ़ा है, पढ़ने के बाद आपको हम दुर्लभ जाति का आंसर दे रहे हैं। ठीक है, तो मुझे लगता है कि आंसर आपका दुर्लभ ही होगा, डाउट क्लियर हो गया होगा। सर के अकॉर्डिंग सुमेध, सुमेध जाति की अगर हम बात करें तो ये भी नहीं हो सकता है। रीजन कि अभी तक सुरक्षित है, सुमेध का मतलब कि अभी तक सुरक्षित है परंतु भविष्य में कमी भी पर्यावरण में प्रतिकूल परिस्थिति के होने पर हो सकती है। ठीक है, तो ये भी आपका नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आंसर यही होगा और आंसर आगे आएगा तो देखेंगे ही क्या होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा। आगे है, भारत की सबसे बड़ी नमक पानी की झील है। भारत की सबसे बड़ी नमक पानी की अगर झील है तो वो हो जाएगा आपका इसमें से चिल्का झील जो उड़ीसा का है, ये नमकीन पानी की झील है। सोलर सेल बने होते हैं, तो सोलर सेल जो होते हैं वो अतिचालकता के अतिचालक के बने होते हैं। सोलर सेल किसके बने होते हैं? अतिचालक के। द्वितीय विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्रों में निम्न में कौन सा देश शामिल नहीं था? तो धुरी राष्ट्र में जो देश शामिल था द्वितीय विश्व युद्ध में उसमें आपका जापान था, जर्मनी था, इटली था, ब्रिटेन शामिल नहीं था। ऑप्शन नंबर डी, ब्रिटेन शामिल नहीं था द्वितीय विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्र में। क्वेश्चन आठ है कि निम्नलिखित देशांतरों में से कौन सा भारतीय मानक समय के लिए संदर्भ के रूप में माना जाता है? तो देशांतर में भारतीय मानक समय के संदर्भ की अगर बात किया जाए तो इसका आंसर साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी हो जाएगा। साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी माना जाता है भारतीय मानक समय के लिए। क्वेश्चन आपका एक यहाँ पे व्याकरण संधि विच्छेद किया पूछा गया था। वध्यावगम शब्द कौन सा संधि विच्छेद सही है? वध्यावगम अवागम शब्द का कौन सा संधि विच्छेद होगा? तो इसमें वध्व हो जाएगा, वध्व जोर आगम, वध्व जोर आगम, ऑप्शन नंबर सी। मैथ का प्रश्न आता है आपका दस नंबर कि चार दशमलव दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले धातु के एक गोले को पिघलाकर छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक बेलन के रूप में ढाला जाता है, तो बेलन की ऊंचाई बतानी है आपको। तो इसके आंसर के अकॉर्डिंग आंसर हम डायरेक्ट बता देते हैं, आंसर इसका बी हो जाएगा दो दशमलव सात चार सेंटीमीटर। बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया? तो बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ अड़सठ में लगा था, उन्नीस सौ अड़सठ में लगा था। क्लियर है? चलिए बारह नंबर है, प्रधानमंत्री क्या प्रधानमंत्री पी वी टी जी क्या है पी वी टी जी विकास मिशन डैश के लिए विकास से संबंधित है। तो ये जो प्रधानमंत्री पी वी टी जी विकास मिशन है ये आपका आदिवासी से संबंधित था। किससे संबंधित था? आदिवासी समूह से संबंधित है।
तेरह नंबर प्रश्न देखिए, तेरह नंबर है। अच्छा, इसका आंसर सर दिए हैं उच्च शिक्षा से। सर के अकॉर्डिंग आंसर दिया गया है उच्च शिक्षा से। एक मिनट हम क्लियर कर देते हैं इसे। तो इसका आंसर सर भी गलत बताए हैं, मैं बता रही थी आपको सही आंसर बता रही हूँ, आदिवासी समूह से ही संबंधित होगा, क्योंकि जो बजट आपका आया है, जो निर्मला सीतारमन ने फरवरी दो हज़ार तेईस में बजट आपका पेश किए हैं, उसमें जो है प्रधानमंत्री पी वी डी जी यानी कि प्रधानमंत्री P V T G development mission की घोषणा की गई थी। इसमें इसका जो लक्ष्य था वो लक्ष्य था विशेष रूप से जो कमजोर जनजाति समूह हैं उनकी सामाजिक और आर्थिक स्थितियों में सुधार करना, यही इसका लक्ष्य है। और इसकी अगर हम बात करें पी वी जी टी की तो ये आपका आदिवासी समूह से संबंधित हो जाएगा, इसीलिए आंसर इसका हो जाएगा सी। आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, भारतीय अंतरिक्ष नीति दो हज़ार तेईस के अनुसार कौन सी संस्था अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अनुसंधान और विकास पर ध्यान केंद्रित करेगी? तो ये है आपका इसरो। भारतीय अंतरिक्ष नीति दो हज़ार तेईस के अनुसार इसरो जो है, इसरो संस्था अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अनुसंधान और विकास पर ध्यान केंद्रित करेगी। नेक्स्ट प्रश्न है कि बास्केटबॉल के मैदान को कहते हैं, तो बास्केटबॉल के मैदान को कोर्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? बास्केटबॉल आपका कोर्ट पे खेला जाता है, उसके मैदान को कोर्ट कहते हैं। राज्यसभा के कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो राज्यसभा के जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वो बारह मनोनीत किए जाते हैं। राज्यसभा के सदस्य कितने? बारह। सोलह नंबर प्रश्न है कि विजयनगर साम्राज्य में अमरम शब्द का अर्थ क्या था? तो विजयनगर साम्राज्य में अमरम शब्द का जो अर्थ था वो सैनिक को दिया गया, सैनिक को अनुदान जो था वो अमरम शब्द का अर्थ था। सैनिक को अनुदान विजयनगर साम्राज्य में अमरम का अर्थ था। राष्ट्रपति डैश की सलाह से लोकसभा को भंग कर सकते हैं। तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के सलाह लेकर ही लोकसभा के साथ कुछ करते हैं, तो भंग करने की बात हुई, फिर भी वो प्रधानमंत्री से ही सलाह लेंगे। प्रायद्वीपीय पठार की सर्वोच्च चोटी है, प्रायद्वीपीय पठार की सर्वोच्च चोटी है अनाईमुडी। प्रायद्वीपीय पठार की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? अनाईमुडी है। मोती प्राप्त करने के लिए संवर्धन किया जाता है, तो मोती प्राप्त करने के लिए संवर्धन किया जाता है वो है ऑयस्टर का। किसका? ऑयस्टर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मनुष्य नेत्र में पुतली के आकार नियंत्रण होता है, तो मनुष्य के आंख में जो पुतली के आकार का नियंत्रण करता है वो आपका परितारिका द्वारा। किसके द्वारा? परितारिका के द्वारा। निम्न में केंद्रीय प्रवृत्ति का कौन सा मान सभी अवलोकनों पर आधारित नहीं है?
इक्कीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्न में केंद्रीय प्रवृत्ति का कौन सा मान सभी अवलोकनों पर आधारित नहीं है? तो माध्य का सभी अवलोकन पर आधारित नहीं है। बहुत लोगों का आंसर गुणोत्तर माध्य भी है, बट ये आंसर आपका जो है सटीक नहीं है। आंसर इसका बी ही होगा, आप गूगल पे चेक कीजिएगा क्वेश्चन को डाल के। अधिक अपवर्तनांक वाला माध्यम, तो अधिक अपवर्तनांक वाला माध्यम जो होगा वो दूसरे माध्यम की अपेक्षा प्रकाशित सघन है, प्रकाशित सघन है। आगे प्रश्न है कि तेईस नंबर, सतलुज तथा काली नदी के मध्य हिमालय जाना जाता है। सतलुज तथा काली नदी कुमाऊं हिमालय के नाम से जाना जाता है। सतलुज तथा काली नदी के मध्य हिमालय क्या नाम से जाना जाता है? तो कुमाऊं हिमालय के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन बी। सरकार द्वारा अवरोधों अथवा प्रतिबंधों को हटाना कहलाता है। तो सरकार के द्वारा अवरोध और प्रतिरोध को हटाना जो है इसे कहा जाता है आपका उदारीकरण। क्या कहते हैं? उदारीकरण, ऑप्शन नंबर डी। आगे है पच्चीस नंबर प्रश्न की ईस्वी संख्या अठारह सौ नौ में फारसी में गिफ्ट टू मोनोथिस्ट किसने लिखी थी? Gift to gift to monotheist लिखने वाले थे आपके राम मोहन राय। राम मोहन राय जो है इन्होंने लिखा था गिफ्ट टू मोनोथिस्ट को। पटना क्या है कि पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो के विनोद चंद्रन है पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश। हाल ही में बिपरजॉय खबरों में था, वह क्या है? तो बिपरजॉय चक्रवात है, बिपरजॉय चक्रवात है। निम्नलिखित में कौन सी ताप विद्युत परियोजना महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? तो महाराष्ट्र में स्थित नहीं है वो हो जाएगा आपका इसमें से कहलगांव। कहलगांव बिहार में पड़ता है, बाकी सभी तिरोरा, चंद्रपुर, ट्राम्बे सभी महाराष्ट्र में है। किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी पर उसके भार का डैश होता है। तो किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी पर उसके भार का जो हो जाएगा वो हो जाएगा एक का छठवां भाग, एक छठवां भाग हो जाएगा। पानी का क्वथनांक सेल्सियस में होता है। तो पानी का क्वथनांक सेल्सियस में हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। कितना? Hundred degree Celsius. Reverse repo rate में वृद्धि, तो रिवर्स रेपो रेट में वृद्धि अगर होती है तो उसमें तरलता घटती है, तरलता घटाती है अगर रिवर्स रेपो रेट में वृद्धि हुई तो। फिर से एक मुहावरा है आपका कि गागर में सागर भरना। मुहावरे का अर्थ होगा थोड़े शब्दों में अधिक कहना, थोड़े शब्दों में अधिक कहना इसका अर्थ है। धुआंधार प्रपात का संबंध किस नदी से है? तो धुआंधार प्रपात का संबंध हो जाएगा आपका किस नदी से? नर्मदा नदी से। धुआंधार का हो जाएगा नर्मदा नदी से, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा नर्मदा नदी। धुआंधार नर्मदा नदी से संबंधित है। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि एक दुकानदार, मैथ का प्रश्न है, आप लोग बना ही लीजिएगा, इसका आंसर हम बता देते हैं, पचास परसेंट आएगा। गुरु दक्षिणा शब्द में कौन सा समास है? गुरु को दिया जाने वाला दक्षिणा, गुरु को दिया जाने वाला दक्षिणा, यानी कि इसमें जो समास आपका आ जाएगा, समास हो जाएगा आपका इसमें तत्पुरुष समास। गुरु को दिया जाने वाला दक्षिणा यानी कि तत्पुरुष समास है इसमें। सिनेमेटोग्राफ संशोधन विधेयक दो हज़ार तेईस का मुख्य उद्देश्य है। तो सिनेमेटोग्राफ संशोधन विधेयक दो हज़ार तेईस का मुख्य उद्देश्य है पायरेटेड फिल्म कंटेंट को रोकना और आयु के अनुसार रेटिंग सुनिश्चित करना। पायरेटेड फिल्म कंटेंट को रोकना और आयु के अनुसार रेटिंग सुनिश्चित करना। निम्न में किसका उपयोग कांच पर लिखने के लिए किया जाता है? तो कांच पर लिखने के लिए जो उपयोग किया जाता है, कांच पर लिखने के लिए प्रयोग किया जाता है हाइड्रोजन फ्लोराइड का। किसका? हाइड्रोजन फ्लोराइड का उपयोग करते हैं कांच पर लिखने के लिए। उन्नीस सौ पंद्रह में भारत लौटने के बाद गांधी जी ने डैश की तरह कपड़े पहनने का निर्णय लिया। तो वो काठियावाड़ी किसान की तरह कपड़ा पहनने का निर्णय लिए थे जब उन्नीस सौ पंद्रह में गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे तब। मध्यकाल में सामंत को उसका लॉर्ड जो जमीन देता था वो डैश कहलाती थी। तो उसे कहा जाता था आपका फिक कहा जाता था। क्या कहते थे? फिक। मध्यकाल में सामंत को उसका लॉर्ड जो जमीन देता था वो म, वो कहलाती थी फिक, फिप फिप कहलाता था। निम्न में कौन सा मिश्रण नहीं है? तो इसमें से जो आसा आश्रित जल है जिसको आप लोग बोलते हैं distil water, distil distil water, dilute water भी बोल सकते हैं, डाइल्यूट वाटर, ये आपका मिश्रित नहीं है। एक देश में एक विशेष वर्ष के दौरान उत्पादित सभी अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के कुल मूल्य को कहा जाता है जी डी पी। क्या कहते हैं? G D P. G D P का हिंदी क्या हो जाएगा आपका? सकल घरेलू उत्पाद। आगे है प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? तो प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण था ऑस्ट्रेलियन राजकुमार फर्नांडिड की हत्या। ऑस्ट्रेलियन राजकुमार फर्नांडिड की हत्या प्रथम विश्व युद्ध का कारण था। नवनिर्वाचित लोकसभा में तत्कालीन अध्यक्ष किसे चुना जाता है? तो नवनिर्मित लोकसभा में तत्कालीन अध्यक्ष जो चुना गया था ये आपका लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्य को, लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्य को। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि कौन सा देश जी ट्वेंटी का सदस्य नहीं है? तो भारत है, तुर्की है, फ्रांस है, बांग्लादेश जी ट्वेंटी में शामिल नहीं है। बांग्लादेश जी ट्वेंटी में शामिल नहीं है। पैंतालीस नंबर प्रश्न है आपका कि निम्न में कौन सा पादप युग्म में उभयलिंगी पुष्प होते हैं? उभयलिंगी पुष्प होते हैं अगर इसकी बात किया जाए तो ये आपका गुड़हल और सरसों में होता है। गुड़हल और सरसों में जो होता है वो उभयलिंगी पुष्प होता है।
नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक में सुमित नागल ने डैश में भारत का प्रतिनिधित्व किया। सुमित नागल, सुमित नागल जो है यह एक टेनिस खिलाड़ी हैं। सुमित नागल क्या है? टेनिस खिलाड़ी हैं। छियालीस का सी हो जाएगा। भौगोलिक अनुसंधान में किस देश ने यूरोप का नेतृत्व प्रदान किया? तो भौगोलिक अनुसंधान में जो यूरोप का नेतृत्व प्रदान किया था वो था आपका पुर्तगाल। कौन था? पुर्तगाल इसका नेतृत्व प्रदान किया था। विधान परिषद वाले राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के डैश से अधिक नहीं होगी। तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी वन बाई थर्ड, यानी कि जो इसमें विधानसभा परिषद वाले राज्य की विधान परिषद के सदस्य की कुल संख्या उस राज्य के विधानसभा के सदस्य की कुल संख्या का एक बटा तीन से अधिक नहीं होगी। आगे है कि जी का मान कितना होता है। कैपिटल जी का मान आपसे पूछा गया है, तो इस जी का मान होता है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre per K G. Option number D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन आगे देखते हैं। उनचास हो गया। पचास नंबर प्रश्न है कि डेमोस शब्द का तात्पर्य है। डेमोस ये डेमोक्रेटिक डेमोक्रेसी से बना है, तो डेमोक्रेसी में क्या होता है? जनता के लिए, तो जनता का लोक लोकतंत्र हम लोग बोलते हैं, तो जनता का शासन होता है उसमें, तो डेमोस का शब्द हो जाए अर्थ हो जाएगा जनता। अप्रैल दो हज़ार तेईस में प्रमुख फसल बीमा योजना प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कितने वर्ष पूर्ण कर लिए गए? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सात साल। ये सात साल इसके पूरे हो चुके हैं फसल बीमा योजना प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का। बक्सा टाइगर रिजर्व डैश राज्य में स्थित है। बक्सा टाइगर रिजर्व जो है ये आपका पश्चिम बंगाल में है। कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में। संविधान का अनुच्छेद पच्चीस संबंधित है, तो संविधान का अनुच्छेद पच्चीस जो है इसका संबंध हो जाएगा धर्म की स्वतंत्रता से, धर्म की स्वतंत्रता। नावी मरुस्थल स्थित है, तो नावी मरुस्थल जो है ये आपका स्थित है कहाँ पे? अफ्रीका में है नावी मरुस्थल। पुस्तक हिंद स्वराज निम्नलिखित में किसके द्वारा लिखी गई? हिंद स्वराज के लेखक महात्मा गांधी हैं। कौन है? महात्मा गांधी। वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है? तो पी के श्रीवास्तव जो है ये वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं, पी के श्रीवास्तव। ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है छप्पन का। सत्तावन नंबर प्रश्न आता है कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के लिए गणपूर्ति चाहिए। तो दोनों संयुक्त बैठक के लिए जो गणपूर्ति चाहिए होता है वो दोनों सदनों की कुल संख्या का एक बटा दस होनी चाहिए। कितना? एक बटा दस होनी चाहिए दोनों सदनों की। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में प्रति वर्ष आर्थिक सर्वेक्षण कौन प्रकाशित करता है? तो आर्थिक सर्वेक्षण हो या बजट हो, इसे जो है वित्त मंत्रालय प्रकाशित प्रकाशित करता है, वित्त मंत्रालय। नेक्स्ट है फिफ्टी नाइन, मैथ का प्रश्न है, बना लीजिएगा, आंसर हम बता देते हैं।
इसका आंसर आपका हो जाएगा सी नंबर, ग्यारह सौ इक्यानवे दशमलव छः जीरो हो जाएगा। संसाधन जो वर्षों वर्षों के उपभोग से समाप्त हो जाते हैं उन्हें कहते हैं। तो जिसका हम लोग यूज़ करते हैं और वो समाप्त हो जाएगा एक समय के बाद, तो उसे कहा जाता है अनवीकरणीय। क्या कहते हैं? अनवीकरणीय कहते हैं। और जो कभी समाप्त नहीं होगा उसको नवीकरणीय कहते हैं। जीवों के परीक्षित अवशेष कहलाते हैं। तो जीवों के परीक्षित अवशेष को कहा जाता है जीवाश्म। क्या कहते हैं? जीवाश्म कहते हैं। बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना का संबंध डैश विद्यार्थी के लिए छात्रावास निर्माण से है। तो बाबू जगजीवन राम जो हैं इन्होंने एक छात्रावास बनवाया था जिसका जो संबंध था इस छात्रावास का एस सी से था, एस सी से था। आगे प्रश्न है आपका कि कौन सी भारतीय कंपनी बहुराष्ट्रीय निगम नहीं है? तो बहुराष्ट्रीय निगम इसमें से आपका बी एस एन एल नहीं है, बी एस एन एल बहुराष्ट्रीय निगम नहीं है। भारत की स्वदेशी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस ने अपनी हथियार क्षमता पांचवी जनरेशन की dash air to air combat missile को जोड़ा है। तो वो मिसाइल हो जाएगा आपका इसमें से बी, पाइथन फाइव है, पाइथन फाइव, पाइथन फाइव हो जाएगा इसका आंसर। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें, एक मिनट, हाँ पाइथन फाइव हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर इसका। बिहार के कौन से राज्यपाल भारत के राष्ट्रपति बने थे? इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, रामनाथ कोविंद थे। Nathpa Jhakri hydel power project Bharat के डैश राज्य में स्थित है। तो नथप्पा झाकरी की अगर बात किया जाए तो ये हिमाचल प्रदेश में। चमगादड़ तथा पक्षी के पंख हैं। चमगादड़ तथा पक्षी के पंख अगर देखा जाए तो ये आपका हो जाएगा कैसा अंग? समवृत्ति हो जाएगा, समवृत्ति अंग हो जाएगा। कैसा अंग? समवृत्ति। लेकिन इसमें जो आंसर दिया है इसमें समजात अंग हो जाएगा, ना कि समवृत्ति हो जाएगा, है ना, समजात अंग होगा, क्योंकि चमगादड़ के पंख और पक्षी के हाथ दोनों का समजात समान होता है, इसलिए आंसर इसमें सर गलत बता दिए हैं, हो सकता है मिस्टेक हो गया होगा, तो आंसर इसका गलत दिया हुआ है, आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, आगे देख, आंसर जो लोग ए लगाए होंगे बिल्कुल सही आंसर है उनका। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है अड़सठ नंबर। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, अड़सठ नंबर क्वेश्चन है आपका कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो डब्ल्यू सी बनर्जी हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले अध्यक्ष W C Banerjee. E twenty क्या है? तो ई ट्वेंटी की बात किया जाए दोस्तों तो ई ट्वेंटी अल्कोहल मिश्रित पेट्रोल है, ई ट्वेंटी अल्कोहल मिश्रित पेट्रोल है। सत्तर नंबर प्रश्न है कि एक आवश्यक तत्व है जिसका उपयोग प्रोटीन के संश्लेषण में किया जाता है, वो है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का प्रयोग जो है वो प्रोटीन के संश्लेषण में किया जाता है। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस बारह अक्टूबर को मनाते हैं। कब? बारह अक्टूबर को। बड़े स्क्रीन पर जेम्स बॉन्ड की भूमिका निभाने वाले प्रथम अभिनेता थे। तो प्रथम अभिनेता जो हो जाएंगे वो शॉन कॉनेरी हैं। ये बड़े स्क्रीन पर भूमिका निभाने वाले प्रथम अभिनेता थे शॉन कॉनरी।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय के बारे में है? तो आर्टिकल एक सौ चौबीस सुप्रीम कोर्ट के बारे में है। I P L दो हज़ार तेईस के विजेता टीम कौन है? C S K Chennai Super Kings इसका विजेता था। नेक्स्ट है पचहत्तर number, choose the correct translation of the state sentence given below from the options that follow. Gandhi ji ने सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ किया। तो गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ किया, Gandhi started the Satyagraha movement, Gandhi started the Satyagraha movement, option number B. Bharat के राष्ट्रीय प्रदर्शी सर्वेक्षण संगठन का क्या उत्तरदायित्व है? भारत के राष्ट्रीय प्रदर्शी सर्वेक्षण संगठन का जो उत्तरदायित्व हो जाएगा वो विभिन्न क्षेत्रों में अखिल भारतीय स्तर पर बड़े पैमाने का सर्वेक्षण करना से हो जाएगा। भारत सरकार का प्रथम लॉ ऑफिसर है, तो भारत सरकार का प्रथम लॉ ऑफिसर जो होता है वो अटॉर्नी जनरल होता है, अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी। N V S zero one एक है, N V S zero one जो है यह आपका क्या हो जाएगा, यह एक उपग्रह है यानी सैटेलाइट है। बोस्कियाना गुलजार पर एक हिंदी पुस्तक किसके द्वारा संकलित की गई है? तो बोस्कियाना गुलजार पर एक हिंदी पुस्तक जो संकलित की गई है वो यशवंत व्यास की है। किसकी? यशवंत व्यास की। यहाँ मैथ का प्रश्न है, बहुत इजी प्रश्न है, आप लोग बना लीजिएगा। आंसर अस्सी का हो जाएगा सी, सॉरी यहाँ पे है बत्तीस सौ छियासी आंसर होगा इसका। नौजवान भारत सभा की स्थापना किसने किया? तो नौजवान भारत की स्थापना किए थे भगत सिंह किए थे। Fill in the correct from the verb, he success because he worked hard, इस यहाँ पे हो जाएगा वर्कड, वर्कड हार्ड हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा बिरासी का। आगे देखते हैं तिरासी नंबर, भारत में एक्सपोर्ट प्रिपेंडर्स इंडेक्स यानी निर्यात तैयारी सूचकांक का प्रकाशन कौन करता है? तो निर्यात निर्यात तैयारी सूचकांक का जो प्रकाशन करता है ये नीति आयोग करता है। कौन करता है? नीति आयोग। तापमान की एस आई इकाई क्या है? बहुत इजी प्रश्न है। तापमान की एस आई इकाई क्या हो सकती है, जल्दी से बताइएगा। तो केल्विन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? केल्विन। पचासी नंबर है, कैबुल लामचाओ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है मणिपुर में। कैबुल लामचाओ कहाँ पे है? मणिपुर में है। प्रेरित विद्युत धारा की दिशा दी जाती है, तो प्रेरित विद्युत धारा की दिशा जो है ये दी जाती प्रेरित विद्युत धारा की दिशा दी जाती है फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त नियम के द्वारा। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, आंसर ए ही हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। जो लोग पीडीएफ से आंसर मिला रहे होंगे, बहुत सारा आंसर मिस्टेक है इसमें, तो आप लोग कृपया ध्यान देंगे, इससे आंसर नहीं मिलाएंगे, ठीक है। मैं जितनी भी आंसर बता रही हूँ आप लोगों को क्लियर करके ही बता रही हूँ। भारत में मनरेगा कब लागू किया गया? तो भारत में मनरेगा जो लागू किया गया था ये लागू किया गया था आपका दो हज़ार छह में। भारत में मनरेगा दो हज़ार छह में लागू हुआ था। एक यहाँ पे आपको पैसिव वॉइस चेंज करने के लिए दिया गया था, तो इसका आंसर हो जाता कि आपका सेंटेंस था कि every everyone calls him a pacemaker, change into passive voice. इसको चेंज करना है पैसिव वॉइस में, that means इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा he is called pacemaker, he he is called a pacemaker.
आँख और उसके रोगों से संबंधित चिकित्सा शास्त्र की शाखा को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है ऑप्थेल्मोलॉजी। क्या कहते हैं? ऑफ्थैल्मोलॉजी कहते हैं आँख और उसके रोग से संबंधित जो डॉक्टर होते हैं उसे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नवासी का आगे देखते हैं नब्बे नंबर, निम्नलिखित में कौन सी विशेषता खनिज पदार्थ में नहीं पाई जाती है? तो खनिज पदार्थ में ये खत्म नहीं हो सकता, ये विशेषता नहीं पाई जाती है। इक्यानवे आपका आता है, इक्यानवे नंबर प्रश्न की कोरापुट खाने भारत के किस राज्य में स्थित है? तो कोरापुट खाने जो है ये आपका उड़ीसा में है। औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? तो सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। किस मूल किस मूल्यों में से सरकार फसलों के समर्थन में कौन से मूल्य की घोषणा करती है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करती है सरकार फसलों के समर्थन में। जल के अणुओं की अर्धप्रामय झिल्ली द्वारा गति कहलाती है, तो इसे परासरण कहा जाता है। परासरण, जल के अणुओं की अर्धप्राज्ञ झिल्ली द्वारा गति कहलाती है परासरण। अति सुधो स्नेह को मार्ग है जहां नेकु सयानप बाक नहीं, पंक्ति में रेखांकित शब्द का अर्थ है, तो इसका अर्थ है तनिक भी चतुराई। एक प्रश्न आपका फिर से यहाँ पे जो है फिल इन the blanks का है, choose the correct option, they left early they would have reaches by now. तो इसका जो सर आंसर दे रहे हैं हैड they रहे हैं, वैसे हैव और मस्ट इसमें भी बहुत लोगों को डाउट है, बाकी आप लोग देख लीजिएगा, हैड ही आंसर होगा इसका। कोइलवर पुल डैश में स्थित है, तो कोइलवर पुल जो है ये सोन नदी पर बना है, सोन नदी पर है कोइलवर पुल। I P L दो हज़ार तेईस में रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के कप्तान कौन थे? फांक डू प्लेसिस थे। फा, फाफ डू प्लेसिस जो थे ये इसके बेंगलोर चैलेंजर के कप्तान थे। एंड निन्यानवे है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस दो हज़ार तेईस की थीम क्या थी? तो इसकी जो थीम थी वो था आपका from agreement to action build back biodiversity. Gautam Buddha ने धर्मचक्र परिवर्तन कहाँ से आरंभ किया था? तो धर्मचक्र परिवर्तन की शुरुआत गौतम बुद्ध किए थे आपके सारनाथ से। कहाँ से? सारनाथ से। तो गाइस ये जो सौ प्रश्न था आपका एग्जाम वाला वो समाप्त हो गया है। अब आपका टेस्ट नंबर ग्यारह आएगा ज्ञान बिंदु का, ग्यारह और बारह कोशिश करेंगे आज से कल में हम आपको करवा दें कंप्लीट, क्योंकि दो टेस्ट ऑलरेडी आपका छूट चुका है, इसके अलावे दस और ग्यारह, तो उसे जल्दी कंप्लीट करेंगे। और आप कोई डाउट नहीं आप लोगों को होना चाहिए, एक दो क्वेश्चन अगर इधर उधर हो भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। और आप लोगों ने कितना सही किया है एग्जाम में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि कितना सभी लोगों का आंसर आ रहा, कितना सही आप लोग बना के आए हैं एग्जाम में, ठीक है। क्वेश्चन देख के तो रियली बहुत अच्छा लगा, बहुत ईजी क्वेश्चन था, लेकिन हाँ ईजी क्वेश्चन में कन्फ्यूजन बहुत लोगों को हुआ है, बट कोई नहीं, अब तो जो हो गया हो गया। तो चलिए इसको यहीं पे एंड करते हैं, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।